अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ चिकन का एक बहुत ही आसान स्नैक बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मैं आपके साथ chicken spring rolls बनाऊँगी, जो कि बहुत ही इजीली बनेंगे और बहुत टेस्टी बनेंगे। तो चलिए देखते हैं हमें चिकन स्प्रिंग रोल किस तरह से बनाने हैं और इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या Ingredients चाहिए हैं। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और इसमें एक टेबल स्पून तेल गरम कर देंगे। तेल गरम हो जाएगा, इसमें आधा टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन और एक दो हरी मिर्च डाल देंगे, या फिर आप टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च डाल लीजिएगा। इसी के साथ आधा कप जाएगी इसमें बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को ऑमलेट कट काट लीजिएगा और प्याज को बस हल्का सा सॉफ्ट हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर प्याज को हमने हल्का सा सॉफ्ट हो जाने तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें कुछ सब्जियां और डालेंगे। आधा कप मैंने पत्ता गोभी इसमें डाली है। इसी के साथ इसमें वन थर्ड कप के करीब जूलियन कटी हुई गाजर डाल देंगे और शिमला मिर्च डाल देंगे वन बाय फोर कप के करीब, दो से तीन टेबल स्पून। और हल्का सा इनको फ्राई कर लेंगे, डेढ़ से दो मिनट के लिए इनको फ्राई करेंगे। हमें यहाँ पर सब्जियों का क्रंच बनाए रखना है, इसलिए इन सब्जियों को ओवर कुक नहीं करेंगे। इसी दरमियान हमें इसमें कुछ मसाले डाल देने हैं, हल्के फुल्के से मसाले जाएंगे। आधा टीस्पून मैंने इसमें नमक डाला है। चिकन को उबालते टाइम भी मैंने नमक डाला था, इसलिए मैं नमक का कम इस्तेमाल कर रही हूँ। आधा टीस्पून डाला है मैंने काली मिर्चों का पाउडर। एक टीस्पून डाल देंगे सिरका। सिरका नहीं है तो फिर नींबू का रस भी आप यूज़ कर सकते हैं। एक टीस्पून डाल देंगे डार्क soy sauce और एक टेबल स्पून डाल देंगे Chili sauce. आप रेड या फिर ग्रीन जो भी आपके पास अवेलेबल है वो वाला Chili sauce आप यूज़ कर सकते हैं। मिला देंगे इन सभी चीज़ों को। अब हम डाल देंगे इसके अंदर चिकन। तो मैंने 200 ग्राम चिकन लिया था, उसको मैंने प्रेशर कुकर में डाला, हल्का सा नमक और काली मिर्च डाला और इसको 10 मिनट के लिए मैंने प्रेशर कुक कर लिया। जब चिकन अच्छी तरह से पक गया तो इसके रेशे मैंने अलग कर लिए। तो इस तरह से यहाँ पर मेरा shredded chicken रेडी था, तो वो मैंने इसमें डाल दिया। एक कप भर कर है ये, मिला देंगे अच्छी तरह से और ये हमारी चिकन की स्टफिंग बनकर तैयार है। अगर आप इस रेसिपी को चिकन के बगैर बनाना चाहते हैं तो फिर चिकन वाला पार्ट स्किप कर दीजिएगा। सिंपली सब्जियों वाला जो मिक्सचर है वो रेडी कर लीजिएगा और स्प्रिंग रोल्स बना लीजिएगा। इधर हमें एक मैदे की slurry तैयार कर लेनी है। तो एक टेबल स्पून मैंने मैदा ले लिया है, डेढ़ से दो टेबल स्पून इसमें पानी डाल देंगे, मिला देंगे इसको अच्छी तरह से और ये हमारी slurry तैयार है। इसका इस्तेमाल हमें रोल्स को चिपकाने में करना है। इधर मैंने स्प्रिंग रोल शीट ले ली है। इसमें हम एक से डेढ़ टेबल स्पून चिकन और वेजिटेबल्स का मिक्सचर रखेंगे और इसको इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। अंदर की तरफ दबाते हुए इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पर आने के बाद हमने जो slurry बनाई है वो हमें यहाँ पर लगा देनी है, क्योंकि हमें इसको अच्छी तरह से चिपका कर सिक्योर कर लेना है। तो यहाँ पर दोनों साइड में हम ये slurry लगाएंगे और इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। और अब यहाँ पर भी हमें slurry लगा देनी है। अच्छी तरह से इसको सिक्योर कर लेते हैं।
और इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। तो बाकी के सारे स्प्रिंग रोल्स हमें इसी तरह से बनाकर रख लेने हैं। दूसरा स्प्रिंग रोल भी हम ऐसे ही बना लेंगे। मिक्सचर रखेंगे, मिक्सचर को थोड़ा सा साइड में रखिएगा, सेंटर में मत रखिएगा। फोल्ड करिएगा, यहाँ पर slurry लगा दीजिएगा, इसको ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करिएगा, एक एनवेलप का शेप दे दीजिएगा इसको और slurry लगाकर अच्छी तरह से इसको पैक कर दीजिएगा। तो इसी तरह से हमें बाकी के सारे रोल्स बना लेने हैं और जितना हमारा मिक्सचर था इसमें से आठ हमारे स्प्रिंग रोल्स बनकर तैयार हुए। इस पॉइंट पर आप चाहें तो इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं और आराम से पंद्रह से बीस दिन के लिए इसको आप यूज़ कर सकते हैं। फ्रीज़ करने के लिए कोई भी ज़िप लॉक बैग ले लीजिएगा या फिर एयर टाइट कंटेनर ले लीजिएगा। आपको इसको ज़िप लॉक बैग या फिर एयर टाइट कंटेनर में ही फ्रीज़ करना है। आप किसी ओपन वेसल में इसको फ्रीज़ नहीं कर सकते क्योंकि जो फ्रीज़र का जो आइस होती है अगर इसमें चली जाएगी तो फिर इसमें मॉइस्चर आ जाएगा और फिर ये ख़राब हो जाते हैं, ठीक से फ्राई नहीं होते हैं। तो इस तरह से अच्छी तरह से सिक्योर करके आप इसको फ्रीज़र में रख दीजिएगा और पंद्रह से बीस दिन आराम से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब इनको फ्राई भी कर लेते हैं। तो उधर एक पैन में मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल प्रॉपर मीडियम हॉट हो जाएगा तब हम इसमें अपने स्प्रिंग रोल्स डाल देंगे। ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं, इसलिए इन पर निगाह रखिएगा और फ़ौरन इसकी साइड को बदल दीजिएगा और दोनों तरफ से घुमाकर इसको गोल्डन और क्रिस्प हो जाने तक फ्राई कर लीजिएगा। तो इस तरह आप देख सकते हैं हमारे स्प्रिंग रोल्स में अच्छा सा कलर आने लगा है, गोल्डन और क्रिस्पी ये हो चुके हैं। तो बस अब हमें इनको निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट हमारे स्प्रिंग रोल्स बनकर तैयार हुए हैं और मैं आपको अंदर से भी कट करके दिखाती हूँ। तो इस तरह आप देख सकते हैं बिल्कुल ज़बरदस्त हमारे स्प्रिंग रोल्स बनकर तैयार हैं। बाहर से एकदम क्रिस्पी हैं और अंदर की जो चिकन की फिलिंग है लाजवाब है, बहुत अच्छे बनते हैं। तो ये देखिए आउटर कोटिंग आप देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी है और अंदर से भी आप इसकी फिलिंग देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी फिलिंग होती है ये। और आपने देखा ही इनको बनाना भी कितना आसान था। तो बस अभी बनाइए आप इसको, शाम के टाइम के लिए बनाइए, आपको बहुत पसंद आने वाली है। उम्मीद करती हूँ चिकन स्प्रिंग रोल की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ट्राई करिए और अपनी फीडबैक दीजिए आपके चिकन रोल्स कैसे बने। और रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। और मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।